XSR 155 को लेके मार्केट में काफ़ी हल्ला मचा हुआ है, क्योंकि जब से यामाहा ने अपना theme song call of the blue launch किया है अपनी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर, अपनी जो ऑफिशियल यूट्यूब चैनल है उसके ऊपर, तो तब से XSR 155 को जो दीवाने हो पागल हो गए हैं और सब डिमांड कर रहे हैं कि XSR 155 market में अब आनी चाहिए। हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे ही होंगे। मेरा नाम है Deepak, welcome back to K2K Motovlogs. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यामाहा की XSR 155 के बारे में। जो कॉल ऑफ द ब्लू अभी थीम सॉन्ग इन्होंने लॉन्च किया था यामाहा ने, उसके अंदर आप देख सकते हो कि XSR 155 उन्होंने रिवील की है और उसके अंदर MT-09 भी है, उसके अंदर R7 भी है और यामाहा की एक high end adventure tourer type की बाइक भी है उसके अंदर। सो काफ़ी सारी बाइक्स हैं उसके अंदर, अकेले ये नहीं है कि उसके अंदर XSR 155 ही है, काफ़ी सारी बाइक्स हैं। यामाहा ने जो अपना टोटल लाइनअप है वो पूरा उसके अंदर शो कर दिया है। और ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ यूट्यूब चैनल के ऊपर ही वीडियो आ रही हो, वो अब टीवी एडवर्टाइजमेंट में भी आ रही है। यामाहा उस थीम सॉन्ग को टीवी में भी एडवर्टाइज कर रहा है। तो आखिर XSR 155 के लॉन्च का कोई अपडेट है या नहीं, उसके बारे में बात करते हैं। तो देखो यार, अभी तक कोई भी ऑफिशियली कंफर्मेशन नहीं आई है। यामाहा ने बिल्कुल भी ऑफिशियली कंफर्म नहीं किया है कि वो XSR 155 को मार्केट में लेके आएंगे या नहीं, लेकिन ये यामाहा ने एक हिंट दे दिया है अपनी वेबसाइट पे ये वीडियो डाल के और अपने यूट्यूब चैनल पे ये वीडियो डाल के ये एक हिंट दे दिया है कि XSR 155 market में आएगी और जो इनका लाइनअप है वो पूरा मार्केट में आने वाला है, यानी कि R7, MT-09 और एक हाई एंड एडवेंचर बाइक और उसके साथ XSR 155, ये सारी बाइक्स मार्केट में आएंगी। उसी के साथ NMAX भी आएगी जो भारत मोबिलिटी में मैंने शो की थी आपको, वो स्कूटर भी आएगा और फैसिनो का भी एक स्कूटर था वो भी मार्केट में आएगा। सो काफ़ी सारी चीज़ें हैं लाइनअप के अंदर, बहुत सारी चीज़ें हैं जो यामाहा करने वाली है। लेकिन XSR 155 market में कब तक आएगी उसका फाइनल अपडेट नहीं है अभी तक, लेकिन अब चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए हैं और ऐसा हो सकता है कि यामाहा इसी फेस्टिवल सीजन पे XSR 155 को मार्केट में लॉन्च कर दे, क्योंकि हाइप बहुत ज़्यादा क्रिएट हो चुकी है। सो अक्टूबर से लेके नवंबर के बीच फेस्टिवल सीजन के टाइम पे यामाहा XSR 155 को मार्केट में लेके आ सकती है और इसका एक शोरूम प्राइस एक लाख सत्तर हज़ार रुपये से लेके एक लाख अस्सी हज़ार रुपये के आसपास रहेगा। MT-15 के आसपास ही होगा इसका प्राइस, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि MT-15 और R15 का जो प्राइस है R15 V4 का, उसके बीच में इसका प्राइस रखा जाए। अपने एंड से अनऑफिशियली भी मैंने डिटेल निकालने के लिए ट्राई किया है, लेकिन अभी तक कोई अपडेट ना तो ऑफिशियली है और ना ही अनऑफिशियली है। लेकिन बाइक की डिमांड बहुत ज़्यादा है और फेस्टिवल सीजन के आसपास अगर XSR 155 market में आती है तो ये बहुत ही अच्छा रहेगा, मार्केट में बिल्कुल धमाल ही बाइक मचा सकती है। मार्केट में आती है तो हंटर 350 और TVS की रोनिन 225 के साथ ही मार्केट में कम्पीट करेगी, क्योंकि इसका भी ऑन रोड प्राइस दो लाख रुपए के आसपास ही रहेगा जो हंटर 350 और रोनिन 225 का है। बाकी डिजाइन और स्टाइल के बारे में बात करें तो आप सबको पता ही है कि ये एकदम न्यू रेट्रो लुक्स वाली मशीन है, मॉडर्न क्लासिक टाइप की मशीन है। इसको आप रोडस्टर टाइप की बाइक भी बोल सकते हो। LED हेडलाइट का सेटअप दिया गया बाइक के अंदर, राउंड शेप की LED हेडलाइट है, राउंड शेप की LED टेल लाइट है, एक फ्लैट सीट है बाइक के अंदर, पिलियन के लिए बहुत कंफर्टेबल रहेगी। MT-15 पिलियन के लिए कंफर्टेबल नहीं है, लेकिन XSR 155 पिलियन के लिए बिल्कुल कंफर्टेबल है। और XSR 155 XSR series से ही इंस्पायर्ड है, XSR 900 और XSR 700 से।
और इस सेगमेंट को यामाहा ने नाम दिया है स्पोर्ट्स हेरिटेज। और इसमें राउंड शेप का फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल है, टीयर ड्रॉप शेप का मस्कुलर फ्यूल टैंक है बाइक के अंदर। इंजन वही सेम है 155 सीसी का four stroke single cylinder liquid cooled, जिसकी पावर आपको 18.4 पीएस के आसपास की मिलेगी और 14.2 न्यूटन मीटर के आसपास का टॉर्क मिलेगा। लेकिन जो model international two wheeler market में अवेलेबल है उसके अंदर 19.3 पीएस के आसपास की पावर है, लेकिन INDIA में B S six phase two compliant engine होगा तो उसकी वजह से पावर और टॉर्क आउटपुट बिल्कुल आर वन फाइव वी फोर और एम टी फिफ्टीन की जितनी होगी बाइक के अंदर। सो बाइक के अंदर परफॉर्मेंस तो अच्छी मिलेगी, उसके साथ में माइलेज भी अच्छी मिलेगी। तो ये बाइक परफॉर्मेंस के मामले में और माइलेज के मामले में हंटर 350 और रोनिन 225 से काफ़ी अच्छी होने वाली है। और आप में से काफ़ी दोस्तों के मेरे पास कमेंट्स आए हैं कि भाई ये बाइक मार्केट में आएगी या नहीं आएगी। बहुत सारे लोगों के डीएम्स भी आए हैं Instagram पे कि भाई बताओ ये बाइक आने वाली है कि नहीं, क्योंकि पाँच साल से हम वेट कर रहे हैं, पाँच साल से हम दो लाख रुपए लेके बैठे हुए हैं, बाइक जैसे ही मार्केट में आएगी तुरंत हम परचेज़ कर लेंगे। तो यार आप लोग जितने एक्साइटेड हो मैं भी उतना ही एक्साइटेड हूँ XSR 155 को लेके। लेकिन जैसे ही इसका कोई ऑफिशियल अपडेट आता है तो तुरंत मैं आपको अपडेट कर दूंगा। बाकी अभी तक अपडेट यही है कि लॉन्च होने के चांसेस अब हैं इस बाइक के और प्राइस इसका एक लाख सत्तर हज़ार रुपये के आसपास हो सकता है और अक्टूबर से नवंबर के आसपास बाइक मार्केट में आ सकती है। तो यार इस वीडियो में फिर इतना ही। I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। कुछ भी इस वीडियो में आपको पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कर देना। चैनल को अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया है तो SUBSCRIBE कर सकते हो और अपने भाई को Instagram पे फॉलो भी कर सकते हो at the rate K two K moto vlogs पे। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then ride safe, drive safe.